यहाँ पे हमको दिया गया है कि जो आवर हैंड है वो पाँच मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे फाइव मिनट को चेंज करेंगे किसमें, आवर में, ठीक है। तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन में सिक्सटी। तो ये कट करने पे कितना आएगा, ये आएगा वन अपॉन ट्वेल्व आवर, ठीक है, इतना आएगा। अभी क्या करते हैं, यहाँ पे फ्रैक्शन बनाते हैं आवर का, तो ये आ जाएगा one upon twelve and multiply में, देखिए वन कंप्लीट रोटेशन में जो आवर होते हैं वो होते हैं twelve and multiply three sixty. अब ये आना तो चाहिए था नीचे, मैंने ऐसे क्यों लिखा, मैंने ऐसे इसलिए लिखा क्योंकि अगर मैं यहाँ पे करता वन अपॉन ट्वेल्व और इसके भी अपॉन में ट्वेल्व, तब क्या होता, तब ये होता वन अपॉन ट्वेल्व, इसके अपॉन में कुछ भी नहीं है तो मैं राइट करता वन, और जब अपॉन के अपॉन में होता है तो वो उल्टा करके आता है, तो ट्वेल्व अपॉन वन का आ जाता वन अपॉन ट्वेल्व। तो इसलिए मैंने यहाँ पे किया one upon twelve and multiply twelve, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कट कर लेता हूँ इसको, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। यहाँ पे सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो कितना आ गया फाइव अपॉन टू डिग्री। इसको कन्वर्ट कर लेते हैं मिक्स में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो ऑप्शन है वो मिक्स में दिए गए हैं। तो मिक्स में करेंगे तो आ जाएगा टू टू ज़ा four and one upon two, two is two one upon two degree. तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट होगा।